कि निंदेद हडे हुई चोरी से शंशनी फैली है कल शनिवार को मुमरा के कादर पैलेस में एक चोरी की वारदाश सामने आई यह चोरी नहीं घर का ताला तोड़ा नहीं बलकी ताला खोल कर घर में चोरी की घटना को अंजाम दिया है दिन दाड़े हुई इस चोरी से हड़कंप मचा हुआ है कादर पैले सुमेरा हाइट्स नामक इमारत की छाटवे मंजिल पर रूम नंबर 606 में जिशान फारुकी के घर में हुई चोरी हम आपको उस घर की तस्वीरे दिखाते हैं कि चोरों ने घर का ताला खोल कर बेट के अंदर सुटकेस में सोना चान्दी 85,000 रुपया कैस और घर के कुछ जरूरी डाक्योबेट रखे हुए थे वो सुटकेस लेकर फरार हो गए हैं घर के अलमारी के सामान भी बिखरे हुए हैं दर असल शनिवार को जिशान फारुकी पूरी परिवार के साथ रॉयल टावर में दावत पर गए हुए थे करीब पाच बजे जिशान फारुकी को सोसाइटी से किसी बेक्ती ने कॉल कर जानकारी दी कि उनके घर का दरवाजा खुला हुआ है जिसके बाद घर पहुँचकर जिशान ने देखा तो उनके होश उड़ गए घर का सामान बिख्रा हुआ था अलमारी खुली हुई थी और बेट के नीचे सूटकेस को बेट तोड कर निकाल लिया था चोरो ने जिशान फारुकी ने बताया कि महिलाओ के जेवर थे जिसमें आठ तोला सोना छे तोला चांदी की पायल घर के डाक्योमेंट्स और जरूर 30,000 रुपे नगदी थे कुल मिलाकर 18,58,500 रुपे पर चोरों ने हाथ साफ कर दिया है जिशान फारुकी के घर में दिन दहाड़े हुई इस चोरी की F.I.R मुम्रा पुली स्टेशन में दर्ज की गई है जिशान का ये भी कहना है कि चोरी दर्वाजे पर लगे ताले को तो शक है और उन लोगों की जानकारी पुलीस को भी दी गई है और पुलीस ने 454,38 के तहर मामला दर्ज कर लिया है और चोरों की तलास में जुट गई है एरिये के CCTV फोटेज भी पुलीस खंगाल रही है मेरा जिसान फारू की नाम है और हम लोग जो फैमली में मर थे वो लोग रॉयल टावर गए हुए थे चोटा फंक्सन था वहाँ पर इसके लिए वहाँ पर गई कैसे चाल कारी मिली आपको की घर में चोरी हुए अपकी जाड़े पांच बजे के आसपास फोन आया था हमरे पास कि आपको घर खुला हुआ है और आपके घर पे चोरी हो गई है तो फिर हमने फोन करके उनको अपको फोन किये कि घर पॉंचो वहाँ पर देखो क्या कैसा है तो लोग आके देखे सब देखे तो यहां पे सब चोरी हो गए था और उसमें जो है सोना आठतोला अगए था 15,000 अजार कैस था और 6 तोला कि उसमें जो है पायल थे और बहुत से किम्ती समानता और घर के पेपर भी थे उसमें उरिजिनल पेपर वो भी सब थे इसे में ताला जो है खोल के चोरी हुई है और जिन लोगों पर सकता हमने पुलिस को बता दिया है तो पुलिस वाल अपना चानबीन कर रहे हैं वो लोग अपना एफाई यार भी दर्ज कर लिये हैं और आगे के कारवाई वो अपने हिसाब से करेंगे कर रहे हैं और सुवे में अभी कराम ब्राइच वाले थाने से आई हुए थे वो भी सब अपने हिसाब से करवाई कर रहे हैं ताजा तर्टन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना न भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें